अर्थशास्त्र परिचय उपयोगी तथ्य। अर्थशास्त्र की परिभाषा। रॉबिन्स, अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो कि लक्ष्यों एवं वैकल्पिक उपयोगों वाले सीमित साधनों के परस्पर संबंधों के रूप में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। मार्क्स, अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है। बेनहम, अर्थशास्त्र उन तत्वों का अध्ययन है जो रोजगार और जीवन स्तर को प्रभावित करते हैं। प्रो फ्रेडमैन, अर्थशास्त्र कभी वास्तविक विज्ञान होता है और कभी आदर्श विज्ञान। महत्वपूर्ण सिद्धांत। एंगल का सिद्धांत, इस सिद्धांत के अनुसार एक परिवार की आय बढ़ने पर उसके खाने पीने की वस्तुओं का खर्च का प्रतिशत कम हो जाता है। ग्रेशम का नियम, यदि किसी देश में घटिया और बढ़िया दो प्रकार की मुद्राएं एक साथ चलन में हो तो घटिया मुद्राएं बढ़िया मुद्राओं के चलन से, से बाहर कर देती है। उत्पत्ति ह्रास का नियम, यदि किसी वस्तु के उत्पादन में किसी एक परिवर्तनशील साधन की मात्रा में वृद्धि की जाए तथा अन्य साधनों को स्थिर रखा जाए तो एक निश्चित बिंदु के पश्चात परिवर्तित साधन की अतिरिक्त मात्राओं से प्राप्त सीमांत उत्पादन घटता चला जाता है। इस प्रवृत्ति को अर्थशास्त्र में उत्पत्ति ह्रास नियम का ह्रासमान प्रतिफल का सिद्धांत कहते हैं। परिवर्तित साधन की मात्रा में वृद्धि करने पर सीमांत उत्पादन में अनुपातिक दृष्टि से तीन प्रकार की प्रवृत्तियां देखने को मिलती हैं। सीमांत उत्पादन घट जाए या समान रहे या बढ़ जाए। आधुनिक अर्थशास्त्री इन तीनों अवस्थाओं को सम्मिलित रूप से परिवर्तनशील अनुपातों का सिद्धांत कहते हैं। उत्पत्ति ह्रास नियम। उत्पत्ति ह्रास नियम पर आधारित अधिक अन्य नियम है। पहला, माल्थस की जनसंख्या सिद्धांत, दूसरा रिकार्डो का लगा, लगान सिद्धांत एवं तीसरा सीमांत उत्पादक सिद्धांत। कृषि क्षेत्र में उत्पादित ह्रास का नियम शीघ्रता से लागू होता है क्योंकि कृषि क्षेत्र में श्रम विभाजन का अभाव होता है। कुछ प्रमुख कथन है। अर्थशास्त्र चुनाव का विज्ञान रॉबिन्स, अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है रॉबिन्स, अर्थशास्त्र आदर्श विज्ञान है मार्शल, अर्थशास्त्री का कार्य विश्लेषण करना है, निंदा नहीं करना नहीं है रॉबिन्स, आवश्यकता विहीनता का लक्ष्य सुख प्रदान करता है जे के मेहता। कीन्स का रोजगार सिद्धांत, इन्होंने 1936 में प्रकाशित अपनी पुस्तक general theory of employment internet and money की प्रस्तावना से के बाजार के नियम पर घातक प्रहार किया और प्रतिष्ठित विचारधाराओं को अस्वीकृत करते हुए रोजगार को एक क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित सिद्धांत प्रस्तुत किया। कीन्स के अनुसार अर्थव्यवस्था में रोजगार का स्तर कुल उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करता है। कुल उत्पादन मात्रा प्रभावपूर्ण मांग की मात्रा पर निर्भर करती है, अर्थात रोजगार की मात्रा प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करती है। पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में प्रभावपूर्ण मांग या समर्थ मांग से कमी से बेरोजगारी उत्पन्न होती है।
से का बाजार नियम, पूर्ति स्वयं अपनी मांग उत्पन्न करती है। यह नियम वस्तु विनिमय और मुद्रा विनिमय दोनों पर लागू होते हैं। इसके अनुसार अर्थव्यवस्था में सामान्य अतिउत्पादन के फलस्वरूप सामान्य बेरोजगारी संभव नहीं है। कीन्स के रोजगार के तार्किक प्रारंभिक बिंदु समर्थ की मांग का सिद्धांत है। इसके अनुसार समर्थ के निर्धारक तत्व दो हैं। पहला समग्र मांग फलन एडीएफ एवं समग्र पूर्ति फलन एएसएफ। किसी अर्थव्यवस्था में एएसएफ उद्यमों की कुल लागतों तथा एडीएफ उनकी कुल प्राप्तियों का प्रतिनिधित्व करती है। अर्थव्यवस्था में वह मांग समर्थ मांग होती है जो अर्थव्यवस्था बेरोजगार स्तर एन, उत्पादन स्तर ओ तथा आय स्तर वाई तीनों बराबर हों। कीन्स के अनुसार अवसाद में किसी अर्थव्यवस्था को बाहर निकालने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार राजकोषीय नीति का सहारा ले तथा सार्वजनिक व्यय में वृद्धि लाए। रोजगार बढ़ाने के लिए कीन्स ने लचीली मजदूरी नीति के बदले लचीली मुद्रा नीति का समर्थन किया। नकदी लेन देन का सिद्धांत, इसका प्रतिपादन फिशर ने किया। इस सिद्धांत के अनुसार मुद्रा का परिमाण ही पर ही कीमत स्तर अथवा मुद्रा के ही मूल्य का मुख्य निर्धारक है। फिशर के अनुसार यदि अन्य चीज़ें स्थिर रहे तो ज्यों-ज्यों मुद्रा संचालन की मात्रा बढ़ती है त्यों-त्यों कीमत स्तर पर भी प्रत्यक्ष अनुपात में बढ़ता रहता है और मुद्रा का मूल्य भी घटता जाता है और विमलेश भी। यदि मुद्रा की मात्रा दुगनी कर दी जाए तो कीमत स्तर भी दुगना हो जाएगा और मुद्रा को का मूल्य आधा हो जाएगा और ठीक इसके विपरीत यदि मुद्रा की मात्रा घट आधी हो जाएगी तो कीमत स्तर गिरकर आधा रह जाएगा और मुद्रा का मूल्य दुगना हो जाएगा। उत्पादन फलन, उत्पादन के साधनों तथा उत्पाद की मात्रा के संबंध में उत्पादन फलन कहते हैं। यह साधनों तथा उत्पाद के बीच तकनीकी संबंध को प्रकट करता है। जब कुल उत्पादन का अधिकतम होता है तो उसे सीमांत उत्पाद शून्य होता है। सीमांत उत्पाद शून्य और ऋणात्मक हो सकता है, लेकिन औसत उत्पाद ना तो कभी शून्य हो सकता है ना ही ऋणात्मक। Thanks for watching and sharing.